Hey everyone, welcome to Study Glows. मेरा नाम है डॉक्टर सरिता। दोस्तों, अगर कचड़ों के वाइजली इस्तेमाल के बारे में हम बात करें तो हमें बात करना चाहिए उस सिटी का जहां पे कचरा नहीं मिलता है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं इंदौर की। ऑलरेडी हम जानते हैं कि इंदौर भारत का ऐसा शहर है जो सबसे ज़्यादा साफ सुथरा है। तो जब भी क्लीनेस्ट सिटी के बारे में हम बात करते हैं तो फर्स्ट पोजीशन में हमें इंदौर ही नज़र आता है। और इससे भी ज़्यादा इंदौर में अप्रिशिएट करने वाली बात यह है दोस्तों कि सिर्फ इंडिया का नहीं बल्कि एशिया का बायो सीएनजी प्लांट जो है, गैस प्लांट, वो इंदौर में रिसेंटली यानी सैटरडे को पीएम नरेंद्र मोदी ने इनोग्रेट किया। वर्चुअली इसकी इनोग्रेशन की गई। दोस्तों जानेंगे कि क्या खासियत है और इंदौर के बारे में भी हम थोड़ी सी बात करेंगे कि छोटा सा ये शहर है, ज़्यादा पॉपुलेशन भी नहीं है और कितना ज़्यादा ये क्लीन सिटी है दोस्तों, और कचड़ों का किस तरीके से वाइजली इस्तेमाल करना चाहिए ये पूरे देश को इंदौर से सीखना चाहिए। ये आर्टिकल दोस्तों मैंने एनडीटीवी और इंडियन एक्सप्रेस से लिया है। तो देखते हैं कि सैटरडे के दिन यानी 19 फैब के दिन जो पीएम नरेंद्र मोदी है, इन्होंने एशिया के largest bio cng plant का इंदौर में, जो कि डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र का, बहुत ही वेल सिविलाइज्ड ये सिटी है, सबको इसके बारे में पता है, साफ सफाई तो पूछिए मत, और कचड़ों का भी भरपूर और वाइजली यूज़ किया है। शिवराज सिंह चौहान जो कि यहाँ के सीएम हैं, उनको भी पीएम ने बहुत अप्रिशिएट किया है, उनकी टीम को अप्रिशिएट किया है। वो सारी टीम जो कि एक छोटे से शॉर्ट स्पेन में जिसने सीएनजी प्लांट एशिया का सबसे biggest largest bio CNG plant को स्टैब्लिश किया है, तो तारीफ तो दोस्तों बनता ही है। साथ ही पीएम मोदी ने कहा कि ये जो प्रोजेक्ट है ये इंस्पिरेशन है बाकी अदर सिटीज़ के लिए। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री आर, थ्री आर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जो भी स्टूडेंट हमारे पीसीएस के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और साथ ही जियोग्राफी इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं, उनको तो बिल्कुल ये रटा हुआ होना चाहिए। थ्री आर का क्या फुल फॉर्म है, थ्री आर किसको इंडिकेट कर रहा है, रिड्यूस को, रीयूज़ को और रिसाइकल को। जी हाँ दोस्तों, जो हम लोग रिसोर्सेज हैं इसका अनवाइजली यूज़ करते हैं तो इसको रिड्यूस करना है। साथ ही वो सारी चीज़ें जिनको हम रीयूज़ कर सकते हैं, दोबारा से इस्तेमाल में ले सकते हैं, एक से ज़्यादा काम और पर्पस में ले सकते हैं, तो हमें उन्हें रीयूज़ करते रहना चाहिए। और हमारे बहुत सारे मेटल्स है, प्लास्टिक्स हैं जिनको हम रिसाइकल करके दोबारा से यूज़ कर सकते हैं, उसको दोबारा से रीयूजेबल बना सकते हैं। तो यही आपका थ्री आर है जिस पर इंदौर खरा उतरा है और इसी का नतीजा है कि यहाँ पर एशिया का सबसे बड़ा C N G bio C N G plant यहाँ पर इस्टेब्लिश हुआ है। ये देखिए दोस्तों, जो देव गुराड़िया है, ये जगह मैं आपको बता दूं कि ये पहले गार्बेज डंप था, यहाँ पर पूरा का पूरा कचरा का डंप लगा हुआ रहता था, कूड़ा। इसमें आपको बता दूं, इंदौर एक छोटा सा जो सिटी है, यहाँ पर 35 लाख के आसपास की पॉपुलेशन है और जो एवरेज कचरा निकलता है 700 टन गीला कचरा और लगभग 400 टन के आसपास ड्राई कचरा। इसको सेपरेट किया जाता है और उसके बाद से इसको गैस जनरेट करने के प्रोसेस में लगाया जाता है। आगे मैं आपको बता दूंगी कि किस तरीके से यहाँ पर कैसे गैस जनरेट किया जाता है। कैपेसिटी के बारे में बताऊं दोस्तों कि ये जो प्लांट है इसकी एवरेज कैपेसिटी कितनी है, यानी रोज का क्या कैपेसिटी है, तो 18,000 लीटर सीएनजी तैयार यहाँ पर होगी और साथ ही साथ 100 टन के आसपास फर्टिलाइज़र खाद भी यहाँ पे रेडी किया जाएगा। अब हम आगे के प्रोसेस के बारे में जान लेते हैं दोस्तों कि आखिर जो सीएनजी है ये तैयार कैसे की जा रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो फर्स्ट स्टेज है इसमें सिटी का जो वेस्ट होता है वो आ, कलेक्ट किया जाता है। ये सारे गार्बेज को कलेक्ट करने के बाद से इनऑर्गेनिक और फाइबर मटेरियल्स को सेपरेट किया जाता है। तो देखिए सबसे पहले कूड़ा आ गया और उसके बाद से कूड़ा का जो सेपरेशन है वो सेपरेशन आ गया। उसके बाद से अगर हम लोग सेकेंड प्रोसेस के बारे में बात करें तो ये जो सेपरेटेड वेस्ट है, ये जो वेट वेस्ट है, इसको स्लरी में कन्वर्ट किया जाता है। अब अगर हम थर्ड स्टेज के बारे में बात करें तो जो स्लरी है उसको अच्छी तरीके से डाइजेस्ट होने के लिए डिकम्पोजिशन टैंक्स में डाल दिया जाता है, जहां पर ये एक महीने के अंदर ही डाइजेस्ट हो जाता है दोस्तों। और आगे का जो फर्दर प्रोसेस है बायोमिथेनाइजेशन, उस प्रोसेस के लिए जो कि एक केमिकल प्रोसेस है उसके लिए ये रेडी हो जाता है। चौथे प्रोसेस के बारे में हम लोग बात करें तो चूंकि बायोगैस में मीथेन का परसेंट लगभग पचपन से साठ परसेंट के आसपास होता है, इसे पाइपलाइन के थ्रू एक स्टोरेज बलून्स होते हैं दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा मतलब स्ट्रांग और चीप होते हैं। ये आइडिया डेनमार्क से लिया गया है दोस्तों। तो ये जो स्टोरेज बलून्स है इनके अंदर एक स्पेशल टाइप का ये बलून होता है जिसमें सेंटर में एयर होता है, वहाँ पर इसे पाइपलाइन के मीडियम से पहुँचाया जाता है। इसके बाद से दोस्तों ये जो बलून्स है, गैस बलून, इनको प्लांट में भेज दिया जाता है, जहां पर vacuum pressure swing adsorption technique की मीडियम से इसे प्यूरिफाई किया जाता है और इस दौरान मीथेन कंटेंट को 95% रिड्यूस कर दिया जाता है। और इसके बाद फाइनल स्टेज तो आपको पता ही है कि इसे सिलेंडर में भर दिया जाता है। फ़ायदा क्या होता है दोस्तों, फिलहाल जो फ़ायदा दिखाई दे रहा है इस प्लान के तहत, ये जो प्रोजेक्ट है इस प्रोजेक्ट के तहत 400 बस और लगभग 1000 से ज़्यादा के व्हीकल्स के ऊपर यह आजमाया जाएगा। और इस तरीके से अगर हम लोग बात करें तो डेली इंदौर यानी कि डेली हम कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश इसका इस्तेमाल करके 17 से लेके 1800 लीटर डीजल बचाएगा। तो इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा किफ़ायती है और ये एक तरीके से आप क्लीन गैस कह सकते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा क्लीन है, इको फ्रेंडली है और साथ ही पैसों की भी बचत हो रही है। जो डीजल हमारा रिसोर्स है, नेचुरल रिसोर्स, इसकी भी बचत हो रही है। तो देख सकते हैं कि 17,000 से 18,000 डीजल्स की बचत होगी, वो भी डेली हर दिन। तो ये कितना बड़ा सेविंग है। एक और इम्पॉर्टेंट एडवांटेज के बारे में बात करें दोस्तों तो इस तरीके से जो गार्बेजेस हैं, जो वेस्ट हैं, इन्हें सीएनजी में कन्वर्ट कर दिया जा रहा है और रिप्लेस कर दिया जा रहा है डीजल को। तो नेचुरल गैस, नेचुरल रिसोर्स तो हमारा बच ही रहा है, साथ ही कूड़ा करकट का भी बढ़िया इस्तेमाल यहाँ पे होता दिखाई दे रहा है। ये प्लांट जो है दोस्तों 18 मंथ में इसे तैयार होना था, लेकिन कोविड काल होने के बावजूद भी इसे 15 मंथ में रेडी, रेडी कर लिया गया।
यानी कि आप समझ सकते हैं कि महाराष्ट्र कितना ज़्यादा डेडिकेटेड है इन कचड़ों को का सही इस्तेमाल करने के लिए और कितना ज़्यादा इन्होंने कितने बेहतर तरीके से एफर्ट लगाया। ये पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट है दोस्तों, ये स्वच्छ भारत अभियान के तहत आता है। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं दोस्तों कि भारत के लिए बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है, क्योंकि ये भारत का तो लार्जेस्ट है ही, बल्कि एशिया का भी लार्जेस्ट है। और मुझे लगता है कि ये बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशनल और इंस्पिरेशनल आप कह सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट रहा। बड़े सिटी या वो सिटीज़ जहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है वहाँ पर हम इसको स्टार्ट कर सकते हैं। तो इससे हम बहुत ही ज़्यादा मात्रा में हमारे जो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, जिनके ऊपर हमारी डिपेंडेंसी हमारे इंडस्ट्रीज़ की, हमारे ट्रांसपोर्टेशन की ज़्यादा है, हम उनको रिड्यूस कर सकते हैं। So here is the end of this lecture. Thank you so much for your attention. और दोस्तों इस लेक्चर के पीडीएफ आपको Study Glows के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। हमारे UPSC और पीसीएस के जो कोर्सेज हैं दोस्तों बिल्कुल लॉन्च हो चुके हैं, बढ़िया हैं और आप उनको अवेल कर सकते हैं, बिल्कुल रीजनेबल प्राइस में है, क्योंकि शिक्षा है दोस्तों तो इसको हम बहुत ज़्यादा प्राइस हाइक नहीं करते हैं आप लोगों के लिए, तो आप लोग आसानी से उसे अवेल कर सकते हैं। लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और ये जो बेल आइकन है ना, तो इसको ज़रूर से दबा दीजिए। Thank you.